हड्डी या जोड़ों के दर्द और उसका ज्योतिषी कनेक्शन। नमस्कार दोस्तों, मैं Lalit Sharmma आपका अपने YouTube channel AllProblemsOneSolution में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब हम शारीरिक रूप से परेशान होते हैं तो हमारे जीवन की गति में कमी आ जाती है। शरीर की व्याधियों हमें मानसिक और आर्थिक रूप से भी परेशानियां बढ़ा देती हैं। घुटनों के दर्द की समस्या आजकल आम हो चुकी है। कई लोगों को कमर में दर्द रहता है और कईयों को पैरों में। कई बार तो शरीर के हर जोड़ में दर्द होता है। हमारे शरीर में हड्डियों को सूर्यदेव नियंत्रित करते हैं, लेकिन इन हड्डियों के जोड़ों पर शनिदेव का प्रभाव रहता है और हमारे शरीर में हड्डियों के जोड़ मजबूत हैं या कमजोर है, यह सब शनि की स्थिति पर निर्धारित रहता है। अगर तो कुंडली में शनिदेव अच्छी हालात में बैठे हैं तो हमें दर्द जैसी कोई भी समस्या नहीं आएगी, किंतु अगर शनिदेव कहीं पर भी खराब असर दे रहे हैं तो हमें जोड़ों में दर्द की परेशानी शुरू हो जाती है। शनि पीड़ित होने पर घुटनों में दर्द, पैरों में दर्द, कमर में दर्द और गर्दन में दर्द जैसी समस्याएं देते हैं। हमारी कुंडली में दसवें घर घुटनों का कारक होते हैं। कुंडली का छठा भाग हमारी कमर से संबंधित होता है। कुंडली के तीसरे घर से हमारे कंधों की स्थिति का पता चलता है। सूर्य हड्डियों और कैल्शियम के कारक भी होते हैं। तो शरीर में जोड़ों के दर्द की स्थिति को देखने के लिए इन सब घरों की स्थिति और सूर्यदेव की स्थिति को भी देखना होता है। पैरों में जब भी दर्द होगा तो इसके पीछे केतु का हाथ होगा। केतु हमारे शरीर में पैरों, घुटनों और गुप्त रोगों को दर्शाता है, किंतु केतु के खराब होने का कारण सूर्य, मंगल और बृहस्पति ही बनते हैं। जब भी कुंडली में यह दिग्गज ग्रह खराब हो रहे हो तो यह अपनी बला केतु पर डाल देते हैं। अगर कुंडली में मंगल खराब होंगे तो शरीर में गर्मी बढ़ जाएगी। हमारा पेट सूर्य से संबंधित होता है। सूर्य के खराब होने से शरीर में पानी की कमी होती है, हमारा डाइजेशन खराब हो जाता है और हमारे शरीर में एसिड बनना शुरू हो जाता है। एसिड बनने की वजह से शरीर में दर्द रहता है और पैरों में सूजन आ जाती है, जोड़ों में सूजन आ जाती है। इन सब से वायु विकार पैदा होता है जो शनि है। जब हमारा पाचन तंत्र खराब होता है तो हमारा लीवर खराब हो जाता है, जो बृहस्पति का कारक होता है, जिससे बहुत जल्दी थकान होने पर पैरों में सूजन, शरीर में सूजन और जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है। गैस, बाय और एसिड शरीर में जमा होने शुरू हो जाते हैं, जिससे हड्डियों का टूटना, हड्डियों का घिस जाना और मुश्किल हो जाता है। क्या करें उपाय? तो दोस्तों, इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए आपको अपने खाने पीने का ध्यान रखना चाहिए। तली हुई चीज़ें, मिर्च मसाले वाली चीज़ें और तंदूरी चीज़ें मत खाएं, जिससे मंगल भी नियंत्रित रहेगा। और बरगद के पेड़ पर मीठा दूध चढ़ाएं। बृहस्पति और लीवर को ठीक करने के लिए पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं। नॉनवेज खाना बंद कर दें। मिर्च मसाले वाला खाना तो बिल्कुल ना खाएं और गले में सोने की चैन पहनें। सूर्य को ठीक करने के लिए लाल चींटियों को आटा, चीनी और तिल डालते रहें। सूर्य को अर्घ दें।
शनि को ठीक रखने के लिए वायु विकार वाली चीज अपने खाने में फलों को शामिल करें, हल्का भोजन खाएं। इसके अलावा शनि की चीजों जैसे कि साबुत उड़द, काले चने, हरा नारियल, काले रंग की चीजें, इनका दान करते रहें और तेल का छाया पात्र दान करें। जोड़ों के दर्द से मुक्ति पाने के लिए आपको उपायों के साथ-साथ अपनी जीवन शैली में भी बहुत ज़्यादा बदलाव की जरूरत है। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और यदि आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम।